सभी किसान भाइयों को मेरा राम राम। मेरा नाम अनिल कुमार वर्मा है और मैं आशा संस्था से हूँ। आज मैं ग्राम ढुरसुरु में आया हुआ हूँ और हमें जानकारी लगी है कि श्री किसान भूपेंद्र जी ठाकुर आज जैविक तरीके से गेहूँ का बीज उपचार कर रहे हैं। आओ उनसे आज हम जैविक तरीके से गेहूँ के बीज उपचार के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। राम राम भूपेंद्र भैया।
राम राम अनिल भैया, आओ अनिल भैया बैठो।
हाँ भैया। भूपेंद्र जी, आपका खेती किसानी में अभी क्या चल रहा है?
अभी तो भैया गेहूं की बुवाई की तैयारी चल रही और आज हम गेहूं की बीज उपचार कर रहे हैं।
अच्छा भैया, किस विधि से भैया आप गेहूं के बीज उपचार कर रहे हो?
भैया हम गेहूं के बीज का उपचार जैविक विधि से कर रहे हैं।
आज आप जैविक तरीके से गेहूं का बीज उपचार कर रहे हो, इसका कारण क्या है?
पौधों में जो प्रारंभिक अवस्था में जो बीमारियां होती हैं उनके रोकथाम के लिए हम जैविक विधि से बीज उपचार कर रहे हैं। इससे बीज अंकुरण अच्छा होता है, बीज अंकुरण बढ़ता है और इससे हमें उत्पादन भी अधिक मिलता है।
अच्छा भूपेंद्र जी, आज आप जैविक तरीके से गेहूं का बीज उपचार कर रहे हो, इसमें आपको कौन कौन सी सामग्री की आवश्यकता पड़ती है?
भैया इसमें हमें सबसे पहले तो गेहूं की आवश्यकता पड़ती है
अच्छा।
और इसके बाद हमें पानी की आवश्यकता पड़ती है। इसके बाद हमें तीन प्रकारों की दवा दवाओं की आवश्यकता होती है, जिसमें हम सबसे पहले मिलाते हैं ट्राइकोडर्मा और इसके बाद हमें एजोटोबैक्टर कल्चर की आवश्यकता पड़ती है और हम इसके बाद पीएसबी कल्चर मिलाते हैं। बीजों में दवाइयाँ मिलाने के लिए इस फट्टे की आवश्यकता पड़ती है एवं सुरक्षित तरीके से बीज उपचार करने के लिए इन ग्लव्स की आवश्यकता पड़ती है।
तो भूपेंद्र जी, आप हमें आगे की प्रक्रिया बताएंगे?
हाँ, हम आपको आगे की प्रक्रिया बता देते हैं। सबसे पहले तो हम इस पन्नी को बिछाएंगे और भैया हम इन गेहूं के बीजों को इस पन्नी पर डाल देते हैं।
भैया आप ये ग्लव्स क्यों पहन रहे हो?
भैया ये दवाइयाँ जो हम मिला रहे हैं वो अत्यधिक जहरीली हैं, इनसे हमको कोई भी नुकसान ना पहुंचे, इसके लिए, इसकी सुरक्षा के लिए हम ये ग्लव्स पहन रहे हैं। भैया इसके बाद अब हम इसमें गेहूं में थोड़ा सा हल्का हल्का पानी इसमें सींचेंगे।
आप गेहूं में पानी क्यों मिलाते हो भैया?
भैया गेहूं में पानी मिलाने से ये दवाइयाँ जो हम इसमें डालते हैं वो अच्छे से मिल जाती हैं। अब इसमें हम दवाइयाँ मिलाएंगे, जिसमें हम सबसे पहले ट्राइकोडर्मा मिलाएंगे।
भैया आप पर किलो पे कितना ट्राइकोडर्मा डालते हो?
हम पर किलो पर पाँच ग्राम ट्राइकोडर्मा डालते हैं और ये एक एकड़ पर हम चालीस चालीस किलो गेहूँ बोते हैं तो 40 किलो पर हम 200 ग्राम ट्राइकोडर्मा मिलाते हैं।
भैया आप है ट्राइकोडर्मा से क्या फ़ायदे हैं?
भैया ट्राइकोडर्मा से जो फफूंदजनक रोग होते हैं वो रोग इसमें नहीं लगते हैं बीज में। ट्राइकोडर्मा के बाद अब हम इसमें एजोटोबैक्टर मिलाएंगे।
आप एजेक्टोवेक्टर प्रति किलो कितना मिलाते हो?
एजोटोबैक्टर हम प्रति किलो 10 ग्राम मिलाते हैं और हम 40 किलो एक एकड़ में बोते हैं गेहूं, तो उस पर हम 40 किलो पर 400 ग्राम एजोटोबैक्टर मिलाते हैं। और अंत में हम इसमें पीएसबी कल्चर मिलाते हैं। ये पीएसबी कल्चर हम पीएसबी कल्चर भी हम प्रति किलो के हिसाब से 10 ग्राम मिलाते हैं। और यह भी 40 किलो हम एक एकड़ में बोते हैं गेहूं, तो उसी के हिसाब से इसमें हम 400 ग्राम पीएसबी कल्चर मिला देते हैं।
पीएसबी कल्चर से आप है क्या फ़ायदे हैं?
पीएसबी कल्चर मिलाने से जो ज़मीन में स्थिर फास्फोरस होता है वो घुलनशील हो जाता है और वो फास्फोरस हमारे पौधों को मिलने लगता है। और भैया हमें इससे ये फ़ायदा है कि जो गेहूं की जड़ें होती हैं, जड़ें मजबूत होती हैं, इसका दाना मजबूत होता है और चमकदार होता है।
इसके बाद आप क्या करोगे?
इसके बाद भैया वो हम इन बीजों को छाया में कुछ समय के लिए सुखा देंगे।
आप छाया में क्यों सुखाते हो?
भैया इस छाया में सुखाने से इन बीजों पर सूर्य की सीधी रोशनी नहीं पड़ती है, क्योंकि सीधी रोशनी सूर्य की इस बीज पर पड़ेगी तो इसमें जो दवाइयाँ अपन ने मिलाई हैं उनका असर कम हो जाएगा।
भूपेन जी, हमारे किसान भाइयों को बीज उपचार के फ़ायदे बताएंगे?
हाँ अनिल भैया, बीज उपचार से हमें निम्न फ़ायदे हैं। पहला फ़ायदा तो हमें ये है कि बीज अंकुरण अच्छा होता है, अंकुरण बढ़ता है और बीज एक समान उगते हैं और पौधा स्वस्थ होता है, जिससे हमें अधिक उत्पादन मिलता है और अधिक उत्पादन से हमें अधिक लाभ प्राप्त होता है।
भूपेन भैया, हमारे किसान भाइयों को आप क्या संदेश देना चाहते हो?
सभी किसान भाइयों को मेरा राम राम। मैं सभी किसान भाइयों को यह संदेश देना चाहता हूं कि सभी किसान भैया लोग भी बीज उपचार करें बोने से पहले और उससे होने वाले लाभों का फ़ायदा लें।
भूपेन जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने हमें गेहूं का जैविक विधि से बीज उपचार के बारे में बताया और हम आशा करते हैं कि हमारे किसान भाई इस विधि को अपनाएंगे और अधिक से अधिक फ़ायदा लेंगे। अच्छा तो भैया, राम राम।
राम राम भैया।